खबर Samay Jagat में आपका स्वागत है। मैं हर्षिता जौहरी। आई नजर डालते हैं देश प्रदेश से जुड़ी तमाम खबरों पर। अपनी दुर्दशा देख रोती है पर्यटन की नगरी ग्यारसपुर, जो कि एक हिल स्टेशन एवं पर्यटन नगरी के नाम से प्रसिद्ध है। इसके चारों तरफ नौवीं और दसवीं सदी की ऐतिहासिक इमारतें आज भी मौजूद हैं। हर वर्ष हजारों की संख्या में पर्यटक ऐतिहासिक इमारतों को निहारने के लिए देश विदेश से आते हैं, जिसमें माला देवी मंदिर, हिंडोला तोरण, आठ खंबा, बाजरा मठ, टेकीनाथ, मानसरोवर झील, विश्व सुंदरी सालभांजिका की नगरी ग्यारसपुर सड़क नहीं है जाने की, गड्ढों में तब्दील हो गई सड़क की कहानी। पीडब्ल्यूडी की नींद नहीं टूट रही है, ना ही पुरातत्व विभाग की। एक और जहां केंद्र की सरकार पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए करोड़ों रुपए खर्च कर रही है, वहीं दूसरी ओर ग्यारसपुर में नौवीं और दसवीं सदी की ऐतिहासिक इमारतें धराशाही होने की कगार पर हैं। जो पर्यटक इन ऐतिहासिक इमारतों को देखने के लिए आते हैं, पर्यटकों की गाड़ी आधे रास्ते में ही खस्ता हाल बेहाल हो जाती है। बड़ी उम्मीद से पर्यटक इन स्थलों को देखने आते हैं, मगर जब सड़क से पाला पड़ता है तो ऐसा महसूस होता है कि क्या हम वाकई ऐतिहासिक इमारतों को निहारने आए हैं, क्या गड्ढों में अपनी कमर तोड़ने आए हैं या फिर अपनी दो पहिया वाहन का कबाड़ा कराने आए हैं। मीडिया ने कई बार जर्जर हो चुकी सड़क पूरी तरह उखड़ गई, सड़क में बड़े बड़े गड्ढे, बड़े बड़े पत्थर निकल आए, इस सड़क पर वाहन नहीं चल पाते। धन्य हो पीडब्ल्यूडी के अधिकारी एवं कर्मचारी, कई महीनों से घुमाने का काम कर रहे हैं कि सड़क आज डालेगी कल डालेगी, यह कहकर अपनी जिम्मेदारी से बचने का प्रयास करते हैं, पर सही नहीं बताते हैं कि सड़क कब डलेगी। ग्यारसपुर का माला देवी मंदिर की खस्ता सड़क की हालत दिखाई नहीं देती है। एक और पीडब्ल्यूडी मंत्रियों, सांसदों, विधायकों के आवासों की सड़कें चिकनी सपाट मुंह देख लो, ऐसी सड़कें जनप्रतिनिधियों के बंगलों के आसपास मिलेंगी। एक गिट्टी भी उस सड़क की उखड़ जाती है तो तुरंत रिपेयरिंग हो जाती है, नई सड़क डाली जाती है, मगर एक साल से ग्यारसपुर के माला देवी की सड़क पूरी तरह से जर्जर और बद से बदतर हो चुकी है, मगर जिम्मेदार पीडब्ल्यूडी के अधिकारी इस सड़क को नहीं बना रहे। हजारों की संख्या में हर वर्ष इस ऐतिहासिक नगरी में माला देवी मंदिर को देखने आते हैं। कई बार मीडिया ने अपने स्तर से समय समय पर शासन प्रशासन को हकीकत का आईना दिखाया, मगर क्या करें साहब, ना ही पीडब्ल्यूडी का कोई अधिकारी ध्यान दे रहा है, ना ही पुरातत्व के अधिकारी को कोई होश हवास है। हमारे देश की पुरातत्व संपदा धरोहर को निखारना, उनकी मरम्मत करना, सुंदरीकरण करना, पानी की व्यवस्था करना, लाइट की व्यवस्था, बैठने की व्यवस्था, फूल फुलवारी लगाना, जिससे कि देश विदेश से आए हुए पर्यटकों का ध्यान ऐतिहासिक इमारतों की तरफ आकर्षित हो सके और बार बार इन ऐतिहासिक इमारतों को देखने आए। ग्यारसपुर में हजारों की संख्या में हर वर्ष आते हैं, मगर एक बार आने के बाद फिर दोबारा उनका मन नहीं बनता और फिर कभी लौट कर नहीं आते। ग्यारसपुर की दुर्दशा पर रोती है यह पर्यटन नगरी। अब तो जागो जिम्मेदार अधिकारी।
यहाँ का रास्ता तो बहुत ही बेकार है, कुछ भी वाहन नहीं आ सकते हैं।
जी।
पैदल आने में ही इतनी प्रॉब्लम हो रही है तो गाड़ी भी नहीं आ सकती अच्छे से।
जी जी। तो कहीं ना कहीं ये जो मार्ग है इसकी बहुत बद से बदतर स्थिति है अभी।
बिल्कुल है, बेकार ही स्थिति है और ये तो पर्यटन का इतना स्थान है, इतना बड़ा बोर्ड बाहर लगा के रखा है तो इस हिसाब से लोग इस, इसको देख के अट्रैक्ट होके अंदर आते हैं।
जी जी।
उसके बाद ये रोड देखते हैं तो आधे लोग तो रास्ते से ही लौट जाते होंगे कि इतना बेकार यहाँ पे है तो आगे कितना बेकार होगा।
जी।
तो आगे तो वो जाते ही नहीं होंगे, वापस आज चले जाते होंगे। माला देवी का मंदिर है, इतना सुंदर, इतनी सुंदर जगह है, आगे ऊपर मंदिर है, पूरा पुरातत्व विभाग का बहुत सुंदर वहाँ की नक्काशी वगैरह देखने लायक जगह है, लेकिन रोड इतना बेकार है तो कौन जाएगा उतनी दूर।
जी जी। जी जी। जी जी जी।
खबर Samay Jagat के लिए जिला विदिशा तहसील ग्यारसपुर से कैमरामैन सीताराम कुशवाहा के साथ प्रेम नारायण सूर्यवंशी की रिपोर्ट।
पर Samay Jagat, एक संदेश पूरा देश।